चाहे व्यक्ति हो या वस्तु, जो दूसरों के लिए उपयोगी हो, उसी की सार्थकता है। पुस्तक की एक कहानी से। पुस्तक का नाम आदर्श कहानियाँ, सचित्र बाल वार्ता। बच्चों को कहानी सुनाने की बहुत पुरानी प्रथा है। बच्चों को प्रवचन द्वारा चरित्र निर्माण की शिक्षा देना अरुचिकर होता है और वे विवेक संगत बातों का मर्म नहीं समझ पाते। शिक्षाप्रद लघु कहानियों से बच्चों का मनोरंजन भी होता है और उसके साथ साथ उन्हें बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है, जो उनके व्यक्तित्व पर बहुत गहरी छाप छोड़ता है। आपके समक्ष प्रस्तुत है एक लघु पुस्तक जिसमें शिक्षाप्रद कहानियों का संकलन किया गया है। ये कहानियाँ सरल और स्वाभाविक होने के कारण बच्चों को सरलता से समझ आती हैं। पुस्तक के मुख्य अंश। लालच विनाश का कारण बनता है। दूसरों की सेवा करना ईश्वर तक पहुँचने की बहुत बड़ी सीढ़ी है। स्वार्थ और परमार्थ दोनों एक साथ नहीं सदते हैं। संसार और भगवान में से एक ही हाथ लगता है। सांसारिक बातों में उलझकर भगवान को याद नहीं किया जा सकता। उन्नति पाकर किसी को गर्व नहीं करना चाहिए। गर्व करने वाले मनुष्य का पतन अवश्य होता है। अहंकार का मद अधिक देर तक नहीं टिकता। बहुत शीघ्र ही उसके कुपरिणाम सामने आ जाते हैं। यदि चरित्रवान संतान चाहते हैं तो सबसे पहले अपने व्यवहार को ठीक करना चाहिए। माता पिता की कथनी करनी एक ही हो यह बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कच्चे मन पर वही संस्कार पड़ते हैं जो बालक अपने आसपास के वातावरण में देखता है। माता पिता का अच्छा व्यवहार बालक को भी अच्छा बनाता है। बच्चों को माता पिता का सहारा छोड़कर धीरे धीरे अपने काम स्वयं करने की आदत डालनी चाहिए। इसी में उनकी भलाई है। आलस्य कभी अकेला नहीं होता। इसके मित्र भाई जैसे नशेबाजी, चुगली, बेईमानी, ईर्ष्या आदि कई दुर्गुण स्वयं ही आदमी में आ जाते हैं। इसलिए कभी आलस्य नहीं करना चाहिए। पुस्तक के मुख्य बिंदु। उदारता ने महान बनाया, धूर्तों से सावधान, गुरु की शिक्षा, पहले स्वयं को बदलें, कंजूसी किस काम की, शैतान का सर्वस्व आलस्य।